मुंबई के मीरा रोड हत्या कांड में भी नयनय मोड सामने आ रहा हैं एक रोज पहले ही ये दिल देला देने वाली गटना सामने आई थी जिसमें मनोज साने नाम के आदमी पर अपनी लिविन पार्टनर की हत्या करके उसके टुकडे करने का आरोप लगा था और अब पुलिस सुत्रों का दावा है कि मीरा रोड हत्या कांड का आरोपी मनोज साने लगातार बयान बदल रहा है और पुलिस को गुम्रा करने की कोशिश कर रहा है इसी वज़े से पुलिस हत्या की वज़य जानने के लिए मनोज साने से पूस्ताच कर रही है जिसमें आरोपी मनोच साने पर पुलिस जांच को गुमरा करने का आरोप लगा पुलिस सुत्रों ने दावा किया कि वो लगतार अपने बयान बदल रहा है उसने सरस्वती से 2014 में नहीं बलकि 2010 में मुलाकात की बात कही और पताया कि वाशी की सबजी माकेट में मुलाकात के बाद वो उसे घर का काम कराने के लिए लाया था और इसके बाद वो दोनों 2010 से ही लिविन पार्टनर की तरह रहने लगी पुलिस सुत्रों ने दावा किया कि आरोपी मनोज साने ने पूश्टाच के दोरान खुद को HIV पॉजिटिव बताया और दावा किया कि इसी लिए उसने अपनी पार्टनर के साथ कभी संबंद नहीं मनाए अब पुलिस उसके HIV पॉजिटिव वाले बयान की सचाई जानने के लिए मेडिकल टेस्ट कराएगी जिसमें मुंबई पुलिस के सामने कई महिलाएं पहुची जिरोंने खुद को सरस्वती की रिष्टदार बताया जबकि पुलिस ने हत्या की वारदाद सामने आने के बाद सरस्वती को अनात बताया था लेकिन अब तक पुलिस के सामने तीन महिलाओं आ चुकी हैं और इन तीनों महिलाओं ने खुद को सरस्वती की बहन बताया जिसके बाद पुलिस ने सरस्वती को अपनी बहन बताने वाली इन तीनों महिलाओं के बयान दर्च की और उसकी लेविन पार्टनर सरस्वती की शादी होने की जानकारी मिली पुलिस को सरस्वती के शव के टुकडे मनोज साने के मीरा रोड वाले फ्लाट से मिले थे और अभी तक पुलिस इस मामले में सरस्वती को उसका लेविन पार्टनर मान कर जांच कर रही थी लेकिन अब पुलिस के सामने खुद को सरस्वती की बहन बताने वाली तीनों महिलाओं ने उन दोनों की शादी होने का दावा किया जिसके बाद पुलिस ने उनके बयान दर्च किये और मुंबई पुलिस सरस्वती का शब भी उने सौंपने की तयारी कर रही है पुलिस ने दावा किया कि आरोपी मनोज साने सरस्वती से मिलने एहमद नगर के उस आश्रम में भी जाता था जहां वो पढ़ाई करती थी लेकिन सरस्वती लोगों को उसे अपना मामा बताती थी इसलिए उसने शादी के बारे में भी किसी को नहीं बताया वहीं पुलिस सुत्रों ने दावा किया कि मीरा रोड हत्या कांड में आरोपी मनोज साने अपनी लिविन पार्टनर सरस्वती के साथ मारपीट करता था सुत्रों ने ये दावा मनोज साने से हुई पूश्ताच के आधार पर किया गिरफतार किये गए मनोच साने पर अपनी लिविन पार्टनर सरस्वती की हत्या के बाद उसके शब के टुकडे करने का भी आरोप है। पुलिस मान रही है कि सरस्वती के बहनों के सामने आने से इस केस की जाच में उसे बड़ा ब्रेक्ट्रू मिला है। पुलिस सुत्रों के मताबिक उसने पूश्टाच में बताया कि तीन जून को उसका अपनी लिविन पार्टनर सरस्वती से जगड़ा हुआ। जिसके बाद सरस्वती ने जहर पी लिया और उसकी मौत हो गे। इससे वो घबरा गया और फसने के डर से उसने उसके शव को ठिकाने लगाने की ठानी। जिसके बाद उसने उसके शव के टुकड़े किया और उन्हें ठिकाने लगाने लगा। उसने पुलिस को ये भी पताया कि इसके बाद वो भी खुदकुशी करने वाला था। लेकिन उसका ये बयान पुलिस की जाच में जूटा निकला। सुत्रों ने बताया कि उसने जाच को गुमराह करने की कोशिश की। इस मामले में पुलिस को फॉरेंसिक रिपोर्ट का इंतिजार है। जिसके बाद वो सरस्वती के शव के गायब हिस्सों की तलाश करेगी।